हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल में आपका स्वागत है मैं आहां आप लोगों को शट्रिंग के बारे में बताने जा रहा हूं कि शट्रिंग में कितना खर्चा आता है ठीके तो राफ्ट और फाउंडेशन में जो हम शट्रिंग लगाते हैं उसमें कितना खर्चा आएगा पर स्क स्क्राइब में तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम देखेंगे मट्रियल में कितना एक्स्पेयंस होता है जो हम मट्रियल यूज करते है मराइन प्लाइब यूज करते हैं उसका जो एरिया रहता है उसका साइज जो रहता है यूज करते हैं 1.22 by 2.44 का मतलब 2.97 स्क्वर मितर का उसका साइज होता है जिनरली ठीक है 12 mm ठीक है 12 mm ठीक रहेमिर ओके 12 mm ठीक इसलिए कि यह CPWT 12 mm ठीक प्लाइवोट का इस्तमार करने के लिए बोलता है उनका रिकमेंटेशन रहता है ठीक है अब इसमें ऐसा है कि अगर मैं 2.97 को square feet में convert करूँ तो 32 square feet आता है अभी हम जो raft और footing का shuttering करते हैं तो एक ही ply को हम minimum 4 times यूज़ कर सकते हैं तो suppose मेरा जो area है 10 square meter है तो यह 10 square meter area को अगर हम 4 वर उसमें एक ही ply यूज़ करें तो कितना हो जाएगा 10 square meter ply नहीं लगेगा बलकि मैं क्या करूँगा उस area को 10 square meter एरे को 4 times divide करूँगा तो मुझे actual ply वो कितना square meter लगेगा वो हमको निकल जाएगा अभी हम देखते हैं कि इसका खर्चा कितना है तो 2.5 square meter जो है वो आपका ply है ठीक है 2.5 square meter तो यह जो rate निकाला हूँ सब्सक्राइट रूपीज मार्केट मेंट रूपीज पर square feet के हिसाब से marine plywood मिलता है प्लाइवूड का जो किम्मत है 80 रूपीज square feet के हिसाब से मिलता है या 85 रूपे या 90 रूपे इस हिसाब से मिलता है तो 2.5 square meter में कितना खर्चा आएगा तो इधर में निकाला हूँ 2.75 यह 2.75 ऐसा है कि मैंने 10% क्या किया है वेस्टेज पकड़ा है क्योंकि हम जब कट करते हैं विकिंग करते हैं तो उसमें हमारा 10% वेस्टेज भी होता है तो एक्चॉल में यूज होने वाला जो है यह आपका एक्चॉल खर् वेस्टक है यह 2.75 ऐसा ऑड़े शर्चा है यह एक्चॉल वह इन गया श्रीक ओसमें पारेशी करते हैं शर्डर मव्र्ण मारेश करते हैं उस से इस ऊफ्चे करते में इसमें कितना ओनए होता है तो सबसे पहले एक कंसेप्ट याद रखिएगा इसका जो साइज है दो इंच बाइ तीन इंच बाइ टू पॉइंट फॉर फाइब मीटर ये मतलब 8 फूट का होता है और 2 इंच बाइ तीन इंच होता है तो उसको हम जो पट्टी मारते है प्लाइवूड के उपर एक प्लाइवूड में 6 सिक्स नंबर्स ऑफ बैटन यूज होता है तो अभी मैं उसको सबसे पहले क्यूबिक फीट में कंवर्ट कर लूगा तो क्यूबिक फीट में कंवर्ट करने के लिए क्या करूबाइव जिरो पाइव इंटू 0.075 इंटू 2.45 यह हो गया क्यूबिक फीट में उसको अगर 35.28 श्रूबिक फीट से मल्टिपलाइव भरों करोगा तो यह क्यूबिक फीट हो जाएगा ठेक है यह हो गया क्यूबिक फीट अभी 6 कित्ना हैoud करना है similar six एक में 6th यूज होता मार्केट रेट है आप मार्केट रेट निकालके यहां पूट अब गर सकते हैं वो रेट एट हंड़ेट कुबिक फूट के हिसाब से मिलता है ठेक है अब यह क्यूबिक फूट हो गया यह हो गया खर्चा प्लाइवूड और बैटल का जो हम पट्टी लगाते हैं उसके उपर लेबर क्यास्ट मेकिंग और फिक्सिंगंग अभी लेबर कास्ट जो रहता है देकिए जो मार्केट मीडेत चलता है पाचा सब्सक्वर मीटर यभीस क्यप इलिए स्क्यूर सब्सक्राइब हैं Gal वो तो 10 स्कूर मिटर एरिया करेगा टोटल लेकिन हमारा प्लाई 2.5 यूज हो रहा है उसी को हम क्या करेंगे यूज करके 10 स्कूर मिटर करेंगे तो उसका अगर 50 रुपे के हिसाब से भी पगड़ते हैं तो 500 रुपी जून का हो जाता है फिर उसके बाद निल अभी एक प्ल खर्चा होगा वो उससे हम मुल्टिप्लाई कर देंगे तो समझ लेजिए एक किलो के आसपास खिला आपको लग जाएगा पौने एक किलो तो किस पचास रुपे या साथ रुपे केजी के हिसाब से भी अगर आता है खिला तो 50 मुल्टिप्लाई तरेंगे तो 35-40 रुपे खिले में जाएगा ठीक है उसके बाद मशीन मशीन का भी भाड़ा लगा होगे क्योंकि मशीन कटन करने के लिए लगता है ठीक है उसके बास हथाओड़ी खिला यह सब हमको उसका भी हमको जोड़ना है तो एक लंसम पाच रुपे मैं पकल लिया टेली स्क्वेर मिटर एरि यह है अमार प्लाइवूड और बैटन जो पट्टी है उसके मैंने 10% जोल लिया है ऐसी जोलने नहीं कि 10% उसमें खर्चा होगा सपोर्ट और बैटन के लिए जैसे हम फूटिंग करते हैं तो फूटिंग के लिए हम सपोर्ट लगाते हैं जैक्विक लगाते हैं या उसको फली लगा के या मुंडा लगा के उसको सपोर्ट जो देते हैं उसका खर्चा ठीक है ऑईल अब हम जो प्लाइवूड में ऑईल लगाते हैं तो समझ लेजिए इस ऑईल का खर्चा ऐसा है कि कम से कम एक स्क्वेर मीटर में एक लिटर टेन स्क्वेर मीटर एरिया में पॉइंट लिटर यूज हो जाता है टेन स्क्वेर मीटर एरिया में यह इदर लिटर में तो अगर दस रुपे लिटर भी हम लिए तो 80 रुपे इद़ इस्वेटर एरिया में खर्च अ इदर समझे तेन स्क्यार मिटर है तो 0.006 जुझ पॉंट श्यृ पॉंट्स होगा इसमें ज्यादे शे लिटर हो जाएगा आपका भी पाइंडिंग वायर एंड नेल फीक्सिंग उसका भी जुक्सिंग के सपोर्ट को और प्लाइवोड को जो निल मारती हूं उसका खर्च और उसको बैंडिंग माईर से जो कॉर्णर पर बांती है उसका खर्च तो अगर हम जोड़ते हैं तो समझे लिए 20 kg वह अभी 30 square meter लगी जाता है 200 gram तीके 10 square meter के लिए 20 kg वह पकड़ लेजिए तो इसका हो जाता है 125 labor handling charges अभी labor handling charges में ऐसा है कि जो भी हम plywood making करते हैं उसको हम एक जगह से दूसरी जगह replace करते हैं या उसको निकालके खिला निकालके उसको साफ सफाई करके फिर दूसरी जगह लगाते हैं तो दोस्तों इसका भी मैंने खर्च हैं पर स्कुर मिटर एरिया के हिसाब से 100 रुपीज पकड़ लिया है तो 10 स्कुर मिटर एरिया का जो माल है एक जगह से कोई दूसरी जगह लगाना उसको साफ करना ऑईल लगाना उसमें पकड़ की हमने पकड़ अभी इसमें जो इलेक्ट्रिक और वाटर चार्जेस रहते हैं टू पर सेट हम इंक्लूड कर देते हैं ति यह हो जाएगा 120 रु प्रॉफिट हम ले देंगे ठीक है एक है एक है एक कॉंट्रक्टर प्रॉफिट फिफ्टेन परसेंट ठीक है तो यह हो जाएगा अगर मैं टूटल करता हूं यह तो टेन स्कुर मिटर एरिया के लिए तेरह हजार दो सो ठाट चालिस रुपे के आसपस आपका यह खर्चा निकलेगा यह तेरी स्कुर मिटर के लिए तो टोटल कॉस्ट फूर वन स्कुर मिटर एरिया के लिए तेरह सो ठीस रुपे और इसके लिए 123 रुपे स्कुर फिट के हिसाब से आपको यह शट्री का वीथ मटेरियल काम लेना पड़ेगा ठोकाई छोड़के ठीक है कॉंक्र पकड़ लिया है प्लस में इसमें जो जादा पकड़ा हों यह टेनिस स्कुर मिटर एरिया के लिए बागि यह मटेरियल तो आपको खर्चा आए गए उतना में ठीक है वेस्टेज पकड़के में लिया है बाकि आप 100 तक भी ले सकते हैं कोई इसमें डाउट नहीं तो इस त प्रफिट आएगा या नहीं आएगा अगर पकड़ेंगे तो 25% आपको प्रॉफिट है तो इस तरीके से आप शर्ट्री का रेट अनलाइस कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक किजी और सब्सक्राइब किजी और लास्ट में जो बाते हैं जिरो पैंट हम जो केजी यूज करते हैं क्या खिला पर स्क्वार मिटर में ठीक है केजी नेरा यह बहुत इंपर्टन्ट इसको याद रखिएगा यह थंब रोल ले तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और शेयर किजिए थैंक्यू वेरी मच किजि बाटन्ट थैंद्टत ओिए रादों साल कBut